द्रश्टी आईएस के टूडेजी के प्रोग्राम में आपका स्वागत है शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रशन से जिसमें हमने आपसे पूछा था अंतरास्टी अभीलेखागार दिवस किस दिन मनाया जाता है आपके ऑप्शन थे ऑप्शन A 8 जून, ऑप्शन B 9 जून, ऑप्शन C 10 जून या फिर ऑप्शन D 11 जून उस प्रशन का से उत्तर है विकल्प B 9 जून आप में से कर वियूसने इस प्रशने का एकड़म ठीक जवाब दिया है एक प्रदर्शनी का और घाटन किया आपको बता दें कि अंतरास्टे अभी लेखागार दिवस हर साल 9 जून को विशुस्तर पर मनाया जाता है इस दिन दुनिया भर में अभी लेखी समुदाए के पेशे वर अपनी आवाज को एकड़ूट करते हैं सागर सम्रद्धी किस मंत्रा ले या संस्थान की एक पहल है आपके ऑप्शन है पत्तन, पोत, परिवहन और जल्मार मंत्रा ले पेट्रोलिय में में प्रकृति गैस मंत्रा ले, भारती नौसेना या फिर सहकारता मंत्रा ले तो इस प्रशन का से उत्तर है दिकल पे पत्तन, पोत, परिवहन और जल्मार मंत्रा ले आई एक्स्प्रेंशन देखते हैं खाली में केंद्री पत्तन, पोत, परिवहन और जल्मार मंत्री ने सागर सम्रदी पहल का शुबारंब किया सागर सम्रद्धी सरकार की वेस्ट वेल्थ पहल में तेजी लाने के लिए शुरू के गई ओनलाइन ड्रेजिंग निगरानी प्रणाली है इस प्रणाली को पत्तन, पोत परियोहन और जलमाग मंत्राले की तकनीकी शाखा नैशनल टेकनोलोजी सेंटर यानि NTC, PwC द्वारा विक्सित क्या गया है इसलिए विकल पेसा ही है यह प्रणाली का इंपुट रिपोर्ट जैसे दैनिक ड्रेजिंग रिपोर्ट ड्रेजिंग से पहले और बात के सर्विक्षन डेटा को संसाधित करने और रियल टाइम ड्रेजिंग रिपोर्ट प्रियार करने के बीट समन में सुनुश्रित करेगी साथ ही है प्रणाली दैनिक और मासिक प्रगती विजुलाइजेशन ड्रेजर निश्पादन और डाउन टाइम निगरानी, लोडिंग, अनलोडिंग और निश्क्री समय के स्नेफशॉट के साथ इजी लोकेशन ट्रेक डेटाग में भी सक्षम बनाएगी बताते चलने की ब्रेजिंग का अर्थ जीलों, नदियों, बंदरगाहों और अन्य जल निकायों के तल से तलचट और मलवे को हटाना होता है इस तरह इस प्रश्ण का सही उत्तर होगा विकल्पे, पत्तन, पोत परिवहन और जल्मार मंत्रा ले अगला प्रश्ण है हाली में खबरों में रहा न्यूट्री गार्डन प्रोजेट्ट किस राज या केंद शासित प्रदेश से सम्मंदित है तो आपके उप्शन है अंडमान, और निकवार, केरल, लक्षदीव, या फिर्ता मेलाडू तो इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्पिसी, लक्षदीव खाली में प्रदान मंत्री ने लक्षदीव में न्यूट्री गार्डन प्रोजेट्ट की सराना की है इस दिकल्पिसी सही है न्यूट्री गार्डन प्रोजेट्ट आत्मिरभर भारत के विकास उदेश के फलसरूप शुरू किया गया था इसके तहट एक हजार किसानों को सबजी के बीच और फलों के पौधे प्रदान किये गए केंद्र आयुश मंत्राले के साथ केंद्री महिला एवं बाल पिकास मंत्राले ने लगबग 4.37 लाग आंगनवाडी केंद्रों में पोशन बाटिकाओं की स्थापना की है न्यूट्री गार्डन अच्छे स्वास्त और कल्यान को बढ़ावा देने के साथ व्यक्तिगत या सामोदाई खपत के लिए पोशक तत्मों से भरपोर फसले उगाने हें तू एक लागत प्रभावी मॉडल है ये किस्थाई जीवन चक्र दिश्टिकोन अपना कर अल्प पोशन और अती पोशन दोनों से निपटने में मदद कहता है इस तरह इस प्रशनका से उत्तर है विकल्प सी लक्षदी लेस्ट क्वेशन है हाली में चर्चित कैप्टागन पिल के सुदेश से उप्योग की जाती है आपके आप्शन है दर दूर करना, सतर्कता बढ़ाना, संक्रमन का इलाज करना या फिर भोजन विशाक्तता का इलाज करना तो इस प्रशनका से उत्तर है विकल्प बी सतर्कता बढ़ाना हाली में सामने आई खबर के मताबिक इसलामिक स्टेट और सीरियाई लडाकों ने लडाई के दौरान सतर्कता बढ़ाने और भोग को दभाने के लिए व्यापक रूप से कैप्टागन का सेवन किया इसलिए विकल्प बी सही है कैप्टागन एक हाइली एडेक्टिव एमफेटेमीन प्रकार की दवा है ये मुख्य रूप से सीरिया में उत्पादित होती है और पूरे पश्यमेशिया में व्यापक रूप से इसकी तसकरी की जाती है कैप्टागन को पहली बार 1961 में एमफेटेमीन और मैथामफेटामाईन के पिकल्प की रूप में निर्मित किया गया था जिसका उपयोग उस समय नारकोलेपसी, ठकान और विवहार संबन्दी विकार के लाज के लिए किया जाता था एमफेटेमीन प्रकार की दवाओं का ऐसा उपयोग हाल की घटना नहीं है बलकि दिती रिशोदी के दौरान नाजी जर्मनी और मत्र देशों की सेना ने अपने सैनिकों को एमफेटेमीन दवा प्रदान की थी इस तरह इस प्रशन का से उपतर है विकल्प 20 सतर्कता बढ़हाना अगला प्रशन है गुलाबी, बॉलवर्म, प्रतिरोधी, ट्रांसजैनिक का पास किसके द्वारा विक्सित किया गया है आपके आप्शन है तो इस प्रशन का से उत्तर है विकल्पे बायो सीड रिसर्च इंडिया चलिए इस प्रशन देखते हैं हाल ही में गुजरात महरास और तेलंगाना ने एक नए प्रकार के ट्रांसजैनिक का पास बीच का परिक्षन करने के एक प्रस्ताव को खारिश कर दिया है यह प्रस्ताव केंद्र की जैनेटिक इंजिनरिंग मुल्यांकन समिती यानी GEAC द्वारा अनुमोदित था इस बीच को हैदराबाद इस्थिद बायो सीड रिसर्च इंडिया द्वारा विक्सित किया गया है इसलिए विकल्पे सही है इसमें एक जीन प्राइ 2 AI है जो कपास को एक प्रमुकीट गुलाबी बॉलवाम के लिए प्रतिरोधी बनाता है यह बीच प्रारंभिक और सीमित परिक्षनों में पास हो चुका है जिसके बाद GEAC द्वारा किसानों को खेत में परिक्षन करने की सिफारिश की गई थी बताते ही चलने कि अभी तक प्रांसजेनिंग का पास एक मात्र जीम फसल है जिसे भारत में स्विक्रत किया गया है और बरतमान में इसकी खेती की जा रही है इस तरह इस प्रशनका से उत्तर है विकल्प A यानि बायो सीड रिसर्च एंडिया अगला प्रशन है गुलाबी मीनाकारी के संबन्द में निम्ल्खित कत्मों पर विचार कीजिए कथन एक है या वारानसी में प्रश्वित एक कला रूप है कथन दो है इसे अभी तक G.I.T.E.G. नहीं दिया गया है और कथन तीन है या मिट्टी के बरतनों पर ही किया जाता है ओपरिउट मेंसे कितने कथन सही है या आपको बताना है आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं तो इस प्रश्मिता से उत्तर है विकल पे केवल एक कथन ही सही है आई एस प्रश्मिता से आई की बात को समचते हैं बता दें कि गुलाबी मीनाकारी बाराणसी का एक अनूठा कला रूप है इसली कथन एक सही है इस कला रूप को 2015 में जी आई टैक दिया गया था इसली कथन दो सही नहीं है इस कला में कारिगर किसी धातों की सता पर विभिन खनिश्पदार्थों के टुकणों को जोड़कर उसे रंगते या सजाते हैं इसली कथन दीन सही नहीं है बताते चलें कि मीनाकारी फारस के कला है जिसमें धातों की सता के विभिन रंगों से रंगाई की जाती है ये कला 17 सदी के आरंब में मुगलकाल के वरानसी में फार्सी तामचीनी बनाने वालों द्वारा लाई गई थी इस प्रकार से केवल एक कधन ही सही है यानि इस प्रशन का सयुक्तर होगा विकल पे केवल ए आगला प्रशन है हाली में समचारों में देखा गया माउंट मेयोन जौला मुखी कहां इस्थित है आपके आप्शन है पेरो चिली ट्रेंच, इंडोनेशिया, इटली या फिलिपीन्स तो इस प्रशन का सयुक्तर है विकल पिड़ी फिलिपिन्स हाली में फिलिपिन्स की सबसे सक्री जौला मुखी मेयान ने लावा और सल्फूरी गैस उगलना शुरू कर दिया आपको बता दे मेयान जौला मुखी फिलिपिन्स के मनीला से 500 किलोमेटर दक्षिन में लुजौन के मुखिवीब के दक्षिनी भाग में स्थित है इसलिए विकल्पिडी सही है समदृतल से इसके उचाई 2462 मेटर है कि फिलिपिन्स में सबसे सक्री जौला मुखी है तो वहीं यह दुनिया के सबसे सक्री जौला मुखियों में से एक है यह जौला मुखी पिछली चार शिताबजियों में 51 बार से अधिक पड़ चुका है मौंट मे पाकरी बाग 2018 में फटा था जिससे हजारों ग्रामीनों को विस्थापित होना पड़ा था और आसपाश के शहरों में राग की मोटी परज जम गई थी इस तरहा इस प्रशन का सयुत्तर है विकल्पडी फिलिपिन्स नेस क्वेस्टन है रेस्पेटरी सिंकी टील वायरस के संबन में ने मिकित कत्मों पर विचार कीजिए कथन एक है इसमें सर्दी जिस सेलक्षन देखे जाते हैं कथन दो है ये नाग गले फेफ्टर और सांस लेने के मार्क को संक्रमें तरता है और कथन तीन है इस बिमारी के लिए दुनिया में कोई टी का उपलब्द नहीं है उपरिट में से कितने कथन सही है यानि RSV के लिए यूरोप के पहले टीके को मंदूरी भी है RXV नामक के टी का ब्रिटिश दवा निर्माता GS के दुआरा बनाया गया है इससे 60 वर्ष और उससे अधिक आयो के लोगों की सुरक्षा के लिए डिजाइन किया गया है इसलिए कथन 3 सही नहीं है आपको बता दें कि रस्पेटरी सिंकेटियल वाइरस यानि RSV एक सामान स्वशन वाइरस है जो ना गले फेफल और सांस देने के मार को संक्रमित करता है इसलिए कथन 2 सही है इसमें आम तोर पर सरदी जैसे लक्षन देखे जाते हैं जो बच्चों और बुजर्गों में निमोनिया का एक प्रमुकारण है इसलिए कथन 1 सही है ये किसी संक्रमित रक्ति के संपर्प में आने या वाइरस से दूशिस सत्वों को चूने से फैलता है इस प्रकार केवल 2 कथन ही सही है अगला प्रश्ण है तो इस प्रश्ण का से उत्तर है विकल्प D सचिन सान्याल खाली में रामप्रसाद बिस्मिल को उनकी जैनती पर शद्धांजली अर्पित की गई आपको बता दे कि रामप्रसाद बिस्मिल बारती सुतंतरता अंदुलन के प्रमुक सैनानी थे उनका जैन 11 जून 1897 को सेंट प्रांथ जो की अब उत्तरप्रदेश है के शहजापूर जिले में हुआ था उन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन की स्थापना की और 1927 में उनकी क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए उन्हें फासी दे दी गई आपको बता दे हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन को ही बाद में हिंदुस्तान सोस्थिस रिपब्लिकन एसोसियेशन कहा गया भारती सुतनरता अंदुलन के चार करांत्र कारियों को साल 1927 में यानि 17 दिसंबर को राजनात लाहडी को और 19 दिसंबर को अश्वाकुला खान, रामप्रसाद बिसमिल और ठाकुर रोशन सेंग को फासी दी गई थी किफासी काकुरी ट्रेन डकेती के दो साल बाद हुई जिसमें हिंदुस्तान रिपॉब्लिकन एसोसेशन यानि एचारे के सदस्यों ने बटिश खजाने में पैसे ले जाने वाली एक ट्रेन को लूट लिया था जबकि साचिन सान्याल की म्रत्यू साथ फरवरी 1942 में हुई थी इसलिए विकल्प D सही है यानि इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प D साचिन सान्याल अगला प्रशन है खाली में इशाद आम को भोगोली संकेत यानि जी आई टेग मिला है ये आम कहां पाया जाता है आपके आप्शन है उत्तरकंण करनाटक नाधियाल आंधरप्रदेश गिरनार गुजरात या फिर दुमका जारखंड तो इस प्रशन का सही उत्तर है विकल् ये बहुत स्वादिस्ट होता है और इसमें अधिक गूदा होता है मार्श 2022 ने अंकोला एसेत माथा तोटागर्स फार्मर्स प्रोडूसर कंपनी यानि MTFPC लिमिटेड के माध्यम से जी आई टेग के लिए आवेदन किया गया था सरकार के जोग्रिफिकल इंडिकेशन जनर करनड यानि करनाटक चले अवाम पहुंद गया एपिसोड के अंतिम प्रशन पर तो अंतिम प्रशन है गिलगित पांडू लिपी के संबन्ने निमलिखित कत्नों पर विचार कीजिए कथन एक है यह भारत में सबसे पुराना जीवित पांडू लिपी संग्र है कथन दो है पांडू लुपियों की खोज नौपुर गाउं में तीन चरणों में की गई थी और कथन तीन है इन्हें पांचवी से छटवी शिताब दी इस वी के बीच लिखा गया था उपरिप में से कितने कथन सही है या आपको बताना है आपके ऑप्शन है केवल एक केवल दो सभी तीन या फिर कोई भी नहीं तो इस प्रशनका से उत्तर है विकल्पसी सभी तीन कथन सही है चले एस प्रेंशन से आई की बात को समझते हैं हाल ही में भारत के राष्टिया भी लिखागार नई दिल्ली में चल रही एक प्रदर्शनी में गिलगित पांडूलुपियों का प हो जा गया था इसलिए कथन दो भी सही है संभावता इन्हें पांचवी से छटी शिताब्दी इसलिके बीश लिखा गया था इसलिए कथन तीन सही है इन पांडूलुपियों का मुख्यभाग भारत के रास्ची अभी लिखागार नई दिल्ली में रखा गया है जबकि प्रश्मीर में संरक्षित है इस प्रकार तीनों कथन सही है यानि इस प्रश्न का सहीत पर है विकल्प सी सभी तीन कथन सही है चलिए अब नोट कर लेजे आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न खाली में तमिलनाडू के पूथी नाथम गाउं में खोजी गई सेल्ट के सवधी से सम्मंदित है आपके ऑप्शन है ऑप्शन है मधपुरा पाशानकाल ऑप्शन दी नवपाशानकाल ऑप्शन सी मुत्तर पुरा पाशानकाल या फिर ऑप्शन दी मधपाशानकाल तो झाल झाल